Hey viewers, welcome back to your own channel Target Bullseye. आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं VST industries limited के ऊपर। तो ये कंपनी इस्टेब्लिश की गई थी 1930 में और इस कंपनी का जो नाम पड़ा था वो पड़ा था इनके जो फाउंडर रहे हैं वज़ीर सुल्तान के थ्रू। नेक्स्ट अगर बात करें तो ये कंपनी थर्ड लार्जेस्ट प्लेयर है आपके इंडियन सिगरेट मार्केट में with over 90 years of operations. वहीं अगर हम लोग बात करते हैं तो VST industries के 9% आप देख सकते हैं जो मार्केट शेयर है वो आपके लीगल सिगरेट मार्केट में है और 5% है आपके ओवरऑल सिगरेट मार्केट में इन टर्म्स ऑफ वैल्यू। वहीं इनके काफ़ी सारे आपको रेप्यूटेड ब्रांड्स मिल जाएंगे और उनके अंदर आपको काफ़ी सारे जो, इसमें आपको प्रोडक्ट पोर्टफोलियोज मिलेंगे। और ये लोग जो सेल करते हैं सिगरेट वो इंडिया और अब्रॉड दोनों जगह करते हैं, वो भी डिफरेंट ब्रांड नेम के थ्रू, जिसमें से आपके आते हैं Charminar, Charms, Special, Moments, Total and Edition. अब अगर बात करें तो ये फास्टेस्ट ग्रोइंग सिगरेट कंपनी रही है F Y F Y twenty fourteen से लेके एफ वाई ट्वेंटी फिफ्टीन तक। वहीं अगर इनके पोर्टफोलियो अपग्रेडेशन की बात करें तो 2 न्यू ट्रेडमार्क्स इन्होंने इस्टेब्लिश किए हैं सक्सेसफुली। वहीं इनके 33% जो रिकॉर्ड रहे हैं वो इंक्रीज हुए हैं in adult consumer base since 2014 से 15 तक। वहीं इनके दो ब्रांड हैं जो कि अमंग टॉप 10 जो आपके प्रोडक्ट्स हैं या फिर ब्रांड है उनमें से आते हैं सिगरेट इंडस्ट्रीज़ में। साथ ही इनके 2 मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ आपको देखने को मिलेंगे जो हैदराबाद एंड तोपरन में है। नेक्स्ट अगर इनके रीजनल ऑफिस की बात करें जो कि टोटल 6 हैं, included Hyderabad, Mumbai, Delhi, Kolkata, Chennai and Guwahati. Next यहाँ पे इनके देख लेते हैं जो एफ वाई ट्वेंटी वन के हाईलाइट्स हैं वो। तो यहाँ आप देखेंगे one lakh forty seven thousand two hundred and eighteen lakh का रेवेन्यू इनका जनरेट हुआ है। वहीं इनके thirty one thousand and seventy nine lakh का नेट प्रॉफिट रहा है। और यहाँ पे अगर बात करें नेट एसेट्स एम्प्लॉयड तो nine thou-, ninety four thousand, sorry, nine thousand four hundred and forty four lakhs के रहे हैं। और अर्निंग पर शेयर आप अगर देखेंगे तो two zero one point three, that means two hundred one point three के आसपास है। डिविडेंड पर शेयर का अगर हम लोग डिस्कस करें तो 114 और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की बात करें तो 33% के आसपास है। अब यहाँ पे देखें तो 50% एनालिस्ट आपको बाइंग की रेटिंग दे रहे हैं एज ऑफ now. बाकी आपको क्या करना है तो वो आप अपने हिसाब से यहाँ पे आप अपने डिसीजंस खुद ले सकते हैं, साथ ही अपने फिनेंशियल एडवाइज़र को कनेक्ट करने के बाद। तो यहाँ आप देखेंगे कि 50 परसेंट ही एनालिस्ट आपको करेंटली बाइंग की रेटिंग देते हुए नजर आ रहे हैं। तो आप चाहें तो आप इसमें वेट कर सकते हैं या इनिशिएट कर सकते हैं। वो सारा कुछ जब हम चार्ट के ऊपर डिस्कस करेंगे तो चीज़ें आपको भी बहुत क्लियर तरीके से समझ आएगी और जब आप खुद से रिसर्च और एनालिसिस करेंगे तो आपको और ज़्यादा चीज़ें जो है वो क्लियर हो जाएगी। नेक्स्ट यहाँ पे बात करें इस कंपनी के अगर वैल्यूएशन के ऊपर, तो वैल्यूएशन में आप देखेंगे जो डिविडेंड यील्ड है वो है आपके 3.04 परसेंट के आसपास। ईपीएस is 198, काफ़ी बेहतरीन है इसका ईपीएस, आप देख सकते हैं काफ़ी आपको ऊपर देखने को मिला है। वहीं इंडस्ट्री पी और स्टॉक पी में अगर हम लोग कंपेयर करते हैं तो ये आप देख सकते हैं जो स्टॉक पी है वो आपके इंडस्ट्री पी से काफ़ी आप देखेंगे कि नीचे के वैल्यू पे आपको नज़र आने वाला है, जो कि आप कह सकते हैं कि अंडर वैल्यूड प्राइस पे मिल रहे हैं। वहीं डिलीवरेबल्स की बात करें तो 62 परसेंट की डिलीवरी भी आपको फ्राइडे के इसमें थर्सडे के दिन होती हुई दिखी है। फ्राइडे को हमारे मार्केट बंद थी। नेक्स्ट यहाँ पे अगर बात करते हैं रिटर्न्स के ऊपर, तो रिटर्न्स में आप देखेंगे वन ईयर में 15 परसेंट रहे हैं, टू इयर्स में नेगेटिव में रहे हैं रिटर्न्स, और वहीं थ्री इयर्स में बात करें थर्टी फोर परसेंट के आसपास है। मैक्सिमम रिटर्न अगर हम लोग ऑन एंड एवरेज की बात करते हैं तो three hundred and twenty two percent के आसपास निकल के आता है। तो रिटर्न्स आपको उस तरीके से नहीं मिले, बट हाँ ठीक ठाक से रिटर्न आप इसमें कंसीडर कर सकते हैं वन ईयर और थ्री ईयर में। नेक्स्ट यहाँ अगर बात करें क्वार्टरली रिजल्ट्स के ऊपर, तो ये जो नंबर्स रहे हैं वो आपको जून 21 तक, जून 21 के क्वार्टर तक आपको गिरते हुए ही दिख रहे हैं कंटिन्यूसली सेल्स के। जहां ये सितंबर 20 में 300 करोड़ के आसपास थे, वहीं आपको 275 करोड़ के आसपास नज़र आ रहे हैं। वहीं अगर आप बात करेंगे ऑपरेटिंग प्रॉफिट के ऊपर या फिर नेट प्रॉफिट के ऊपर, तो दोनों जगह पे आपको जो सिनेरियो जो है वो सेम ही देखने को मिलेंगे क्वार्टरली बेसिस पे। वहीं ईयरली अगर हम लोग बात करें तो ईयरली बेसिस के ऊपर आपके जो मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी तक के नंबर्स थे वो आपको सेल्स के बढ़ते हुए दिखे हैं। उसके बाद आपको इस साल नंबर्स जो है वो घटते हुए दिखे हैं one lakh one thousand and one hundred eleven के आसपास। वहीं अगर ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो यहाँ पे भी आपको वो सेम चीज़ें नज़र आएगी कि ट्वेंटी तक आपको ये नंबर्स बढ़ रहे थे, उसके बाद आपको घटते हुए दिखे, बट नेट प्रॉफिट में आपको ऐसा नहीं है। नेट प्रॉफिट में आपको जो इनके नेट प्रॉफिट थे वो आपको कंटिन्यूसली एक प्रॉफिट बुकिंग कंपनी ही देखने को मिली है। नेक्स्ट यहाँ पे बात कर ले अगर सेल्स एंड प्रॉफिट ग्रोथ के ऊपर, तो ये आप देखेंगे कि जो नंबर्स रहे हैं, जो परसेंटेज रहे हैं, वो काफ़ी आपको यहाँ पे सेल्स ग्रोथ के नंबर्स वीक नज़र आ रहे हैं, बिकॉज वन ईयर में आपको माइनस टेन परसेंट के आसपास का sales growth percentage sales percentage देखने को मिला है। वहीं अगर हम लोग प्रॉफिट ग्रोथ परसेंटेज के ऊपर बात करें, जो कि आप यहाँ पे देखेंगे कि आपको इस एक साल में टू परसेंट के आसपास नज़र आए हैं और पिछले जो पाँच साल रहे हैं या तीन साल रहे हैं वहाँ हमें फिर भी जो नंबर्स थे वो काफ़ी अच्छे देखने को मिले थे। अब यहाँ पे R O E and R O C की बात करें तो ये जो दो नंबर्स हैं ये यहाँ पे आपको दो परसेंटेज यहाँ आपको ये स्ट्रॉन्ग देखने को मिल रहे हैं, ट्वेंटी परसेंट से अबव है जो हमारा क्राइटेरिया होता है। बाकी आप देखेंगे तो इससे पहले जो नंबर्स रहे थे वो आपको थोड़े से बढ़े हुए दिख रहे थे उस तीन साल में, बाकी इस एक साल में आपको थोड़े घटते हुए दिखे, बट फिर भी क्राइटेरिया से आपके ऊपर ही है। नेक्स्ट यहाँ पे डेट टू इक्विटी की बात करें तो कंपनी आप कह सकते हैं कि डेट फ्री कंपनी है, यहाँ आपको किसी भी तरह का कोई डेट नज़र नहीं आ रहा है। साथ ही जो कैश अवेलेबल है कंपनी के पास वो है ट्वेंटी पॉइंट एट थ्री करोड़ के आसपास। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न्स, तो शेयर होल्डिंग पैटर्न्स में आपको मैक्सिमम जो होल्डिंग्स रहे हैं वो आपके पब्लिक के पास रहे हैं थ्रू आउट द क्वार्टर. जो भी क्वार्टर है वो आप यहाँ देख सकते हैं सितंबर ट्वेंटी से लेके जून ट्वेंटी वन तक। उसके बाद जो होल्डिंग्स रहे हैं वो आपको प्रमोटर्स के पास देखने को मिल रहे हैं जो कि thirty two point one six percent के आसपास आपको थ्रू आउट द क्वार्टर्स नज़र आए हैं। वहीं उसके बाद आपको डी I I के पास होल्डिंग्स नज़र आएंगे जो कि आपको बढ़ते सॉरी जो कि आपको थोड़े से घटते हुए दिखे हैं ज़रूर। और वहीं अगर एफ I I की बात करें तो एफ I I के भी नंबर्स आपको घटते हुए दिखे। तो ओवरऑल यहाँ पे जो है मेन वो आपके पब्लिक है एंड प्रमोटर्स हैं, क्योंकि इनके पास आपको बड़े नंबर्स की होल्डिंग्स देखने को मिल रही है। वहीं प्रमोटर्स के ऊपर जो प्लेजिंग है उसकी बात करें तो यहाँ किसी भी तरह की कोई प्लेजिंग नज़र नहीं आई है अभी तक। अब बात कर लेते हैं इसके चार्ट के ऊपर। तो आप देख सकते हैं जिस तरीके से चार्ट में आपको ये ट्रेड, सबसे पहले तो ये स्टॉक आपको four thousand eight hundred forty nine के प्राइस पे ट्रेड करता हुआ नज़र आ रहा था प्री कोविड। उसके बाद कोविड के आसपास आपको ये twenty five hundred and forty eight rupees के आसपास भी आता हुआ दिखा है, जहां इसने अपने हर एक जो वीकली ई एम ए है उसको ब्रेक करते हुए ये नीचे की तरफ आता हुआ दिखा था। बट विद इन आप कह सकते हैं कि कुछ ही महीनों के अंदर ये आपको वापस से पुराने प्राइस तक तो नहीं गया, बट हाँ उसके आसपास आप कहेंगे कि फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास आपको जाता हुआ दिखा है। उसके बाद वापस से जैसे ही ये आपको ऊपर की तरफ एक काफ़ी अच्छा खासा बाउंस बैक नज़र आया था, उसके बाद आपको फिर से प्रॉफिट बुकिंग दिखी एंड उसके बाद आपको वापस से एक, आप देखेंगे कि यहाँ पे बाइंग इनिशिएट हुई थी उस, और अगेन आपको इस तरीके से अपने जो आप यहाँ पे आप देख सकते हैं जो ब्लू लाइन है that means, तो ये आपको अपने ब्लू लाइन जो कि आपके 200 वीक ईएमए है वहाँ पे आपको सपोर्ट लेता हुआ नज़र आ रहा था एंड then आपको यहाँ से बाउंस बैक करता हुआ फिर से वापस आपको नज़र आ रहा है जो कि three thousand and seven hundred fifty one के प्राइस पे भी दिख रहा है। एक अच्छा खासा यहाँ पे आपको ब्रेकआउट होता हुआ भी दिखा है इस हफ्ते। नेक्स्ट अगर बात करते हैं इसी चीज़ को छोटे टाइम फ्रेम के ऊपर, तो यहाँ आपको चीज़ें जो हैं वो बेहतर तरीके से समझ भी आ रही होगी कि काफ़ी अच्छा खासा आपको ये तीन दिन से लगातार एक अच्छा खासा मोमेंट देखने को यहाँ पे मिला है। और अपने जो ये प्रीवियस थ्री थाउजेंड सेवन हंड्रेड के आसपास हुआ करता था जो कि हमने यहाँ भी देखा है, उस प्राइस के आसपास आपको ये ऑलमोस्ट इसके ऊपर एक क्लोजिंग आप कह सकते हैं कि देता हुआ नज़र आया है। बट ये एक प्रॉपर आपके, आप कह सकते हैं कि मंडे को ये कंफर्मेशन हो जाएगा आपके कि इसने प्रॉपरली एक ब्रेकआउट जो क्लोजिंग दी है या नहीं दी है। तो 3800 के ऊपर अगर आपको एक अच्छा खासा क्लोजिंग दे दे तो और ज़्यादा हमें जो चीज़ें हैं वो कंफर्म हो जाएगा। और आगे आने वाले टाइम में जो हमने देखा है पिछले स्लाइड में कि आपको अभी भी ये एक अपने 4800 के प्राइस पे भी जाता हुआ इसको नज़र आना है, तो वहाँ पे भी आपको जाता हुआ नज़र आएगा। बट उससे पहले आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। उसके पहले जो इसका प्रीवियस हाई रहा है वो है 4500 के आसपास, तो पहले उसको वहाँ तक तो जाना ही जाना है, उसके बाद आप वेट कर सकते हैं 4800 के आसपास का जो इसका एक लेवल निकल के आ रहा है। Then five hundred, five thousand तो डेफिनेटली ये टच करेगा ही। तो उसके बेसिस पे आप जो भी अपने डिसीजंस हैं वो आप बना सकते हो। और अगर इन केस आपको मंडे के दिन थोड़ी सी कहीं अगर थोड़ी सी वीकनेस नज़र आ जाए और अगर आपने इसमें एक्यूमुलेशन नहीं किया है अपने जो भी कैपिटल है, तो वो आप यहाँ पे कर सकते हैं। बाकी एक अच्छा खासा ब्रेकआउट ऑलरेडी हो चुका है और जिन्होंने भी इसमें पहले ही इन्वेस्टमेंट कर दिया तो उनके लिए काफ़ी अच्छा भी आपको एक प्रॉफिट भी बन, बन रहा होगा या फिर आप प्रॉफिट में चल भी रहे होंगे, तो ये आपके लिए काफ़ी एक अच्छी चीज़ हो जाती है। तो चलिए आज के वीडियो में हमने जो भी चीज़ें डिस्कस की, अगर नहीं समझ आता या किसी भी वीडियो से रिलेटेड आपके पास कोई क्वेरी है तो वो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और इनकेस अगर आपको वीडियो हमारा अच्छा लगा तो प्लीज़ इसको शेयर करें अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब आप ज़रूर कर सकते हैं। तो चलिए आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द, तब तक के लिए thank you and take care.